तो दोस्तों, आज हम आपके लिए पूरी के साथ खाए जाने वाले काले चने की बहुत ही अलग ऐसी सब्ज़ी की रेसिपी लेकर आए हैं, जिसे बनाने के लिए आपको ना प्याज, ना लहसुन, ना टमाटर, ना दही किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, लेकिन बनेंगे ये उतने ही ज़्यादा स्वादिष्ट और बहुत ही मसालेदार।
तो चलिए आज की नई रेसिपी शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले दोस्तों, हमें यहाँ पर लेना है काले चने। मैंने डेढ़ कप काले चने लिए थे, इसे रात भर भिगो कर रखा है। अच्छे से भीग जाएंगे तो ये अच्छे लगते हैं जब हम इसे खाते हैं। अब उसी के पानी के साथ हमें कुकर के अंदर डालना है, क्योंकि इस पानी में न्यूट्रिशन वैल्यू काफ़ी होती है। साथ ही एक कच्चा आलू मैंने डाला है, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और एक चम्मच देसी घी डालेंगे। इससे जो इसके अंदर का पानी है ना, वो बहुत ज़्यादा बाहर नहीं आएगा और आपका गैस स्टोव गंदा नहीं होगा। अब इसे पकने देते हैं और इस चने को ज़्यादा चटपटी बनाने के लिए हम कौन से मसाले इस्तेमाल करेंगे वो देख लीजिए। यहाँ पर मैंने हरी मिर्च, अदरक, धनिया और करी पत्ता लिया है। आज की रेसिपी में हम प्याज, टमाटर, लहसुन, दही कुछ भी नहीं डालेंगे, फिर भी ये बहुत टेस्टी और बहुत मज़ेदार बनेगा। तो सारी चीज़ें हमें मिक्सर के जार में डालना है और इसे हमें बिना पानी डाले थोड़ा सा दरदरा पीस लेना है। चलिए अब हमें एक दूसरा बोल लेना है और इसमें डालना है इमली का पानी। दोस्तों, आपको जितना खट्टा खाना हो उसके हिसाब से आप इमली का पानी लीजिए। दो चम्मच हमें इसमें मिलाना है बेसन और इसे अच्छे से मिक्स करके एक साइड रखना है। ध्यान यही रखना है इसमें गुठली या लम्स ना रहे। और अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे एक साइड रखेंगे और देखेंगे चने को। तो यहाँ पर दोस्तों हमने आलू क्यों डाला है, क्योंकि आज की सब्जी में बाइंडिंग का और टेस्ट बढ़ाने का काम आलू ही करेगा। और ये देखिए दोस्तों, चने और आलू दोनों पक चुके हैं। तो दोस्तों, हम हर बार एक ही तरीके की सब्ज़ी खाकर बोर हो जाते हैं, लेकिन कभी कुछ नए स्टाइल में कुछ अलग स्वाद में बनाकर खाइए। ये मेरी गारंटी आपको बहुत पसंद आई, क्योंकि मेरे घर में ये सबकी फेवरेट है। आलू को छोटे-छोटे टुकड़ों में कट करना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसे मैश नहीं किया है, बस इसके टुकड़े कर लिए हैं और जो चने हैं वो भी अच्छे से पक चुके हैं। अब लेते हैं कढ़ाई, इसमें डालेंगे हम तेल। आप देसी घी भी डाल सकते हैं और इसमें डालेंगे हम राई और जीरा। राई को अच्छे से चटकने दीजिएगा, उसके बाद ही आप बाकी की चीज़ें डालिए। अब थोड़ा सा हम हींग डालेंगे और जो हमने दरदरा पेस्ट बनाया है ना उसे डाल देंगे और उसे हम थोड़ा सा भून लेंगे ताकि इसमें अंदर जो हमने अदरक डाला है ना वो थोड़ा सा पक जाए। अब डालेंगे हम सूखे मसाले। तो यहाँ पर दोस्तों हमने हरी मिर्च का इस्तेमाल किया है, तो हमें कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डालना है, इससे कलर बस आएगा।
साथ ही धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर डालना है और इसे अच्छे से भूनना है। तो इन मसालों को अच्छे से हमें भूनना है, तभी इसका कच्चा फ्लेवर हटेगा। और इसे भूनने के लिए हम थोड़ा सा पानी डालेंगे। पानी डालकर भूनेंगे तो मसालों की भुनाई अच्छी होगी और इसमें एक दानेदार टेक्सचर आएगा। जो मसाले की, जैसे मसाले भून जाते हैं ना, वही उसकी खूबी होती है। बहुत ही बढ़िया तरीके से ये भुन जाते हैं, इसीलिए आपको मसालों को अच्छे से भूनना होता है। ये देखिए हमने इसे भून लिया है। अब हम इसमें डालेंगे चने जो हमने अभी अच्छे से मिक्स करके रखे हैं आलू के साथ। और साथ ही हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला और इसे मिक्स करेंगे। दोस्तों यहाँ पर हमने चनों को उबालते वक्त भी नमक डाला था, तो अगर आपको ज़रूरत पड़े तभी आप इसमें नमक डालिएगा। तो वैसे तो मैंने नमक डाला है, अभी मैं आगे डालूंगी ही क्योंकि नमक कम है। और साथ ही साथ बेसन का जो घोल हमने बनाकर रखा था इमली के पानी के साथ, वो भी डालना है। और मैंने यहाँ पर जैगरी पाउडर मीन्स गुड़ का पाउडर भी डाला है। ये सब्ज़ी तीखी है, चटपटी है, थोड़ी सी खट्टी और थोड़ी सी मीठी लगती है और पूरी के साथ ये बहुत अच्छी लगती है। अगर आप इसे चाट की तरह भी खाना चाहते हैं तो आप खा सकते हैं, बहुत अच्छी लगती है। जब आपके टेस्ट बड का आ, मतलब जब आपको कुछ चटपटा और मज़ेदार खाना हो ना, तो ये रेसिपी बहुत अच्छी लगती है। मैंने थोड़ा सा नमक डाल दिया है और इसे मिक्स कर लिया है और अब इसे थोड़ी देर ढककर पकाएंगे। जैसे ये पक जाएगा, थोड़ा तेल जो है वो हल्का सेपरेट हो जाएगा ना, फिर हम इसके लिए तड़का भी बनाएंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये जो चने हैं ये कितनी अच्छे थोड़े से क्रीमी लग रहे हैं। अगर हम सूखी चने की सब्ज़ी बनाते हैं ना, वो पूड़ी के साथ खाते हैं तो गले में अटकती है, लेकिन ऐसी थोड़े से रसे वाली और थोड़ी सी क्रीमी और एकदम मस्त वाली अगर सब्ज़ी पूरी के साथ मिल जाए तो बहुत अच्छी लगती है। अब यहाँ पर तड़के के लिए हमने देसी घी लिया है, इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा ज़ीरा, हरी मिर्च और थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर। ये कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर है। और अब इस तड़के को डाल देना है चने के ऊपर। इस फ्रेश हरी मिर्च का टेस्ट बहुत अच्छा आता है दोस्तों। और इसके ऊपर हरा धनिया डालिए और इसे सर्विंग बोल में निकाल लीजिए। यकीन मानिए दोस्तों, एक बार ये रेसिपी ट्राई करना तो बनता है। मुझे पक्का यकीन है आपको ये बहुत पसंद आएगी और ये खाने में बहुत टेस्टी भी लगती है। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा, इसे शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना दोस्तों बिल्कुल भी ना भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।